अस्सलाम वालेकुम वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो में हम बात करेंगे NSP scholarship scheme for the academic session 24-25। इसमें हम देखेंगे कि एनएसपी स्कॉलरशिप स्कीम की कौन कौन सी ब्रांचेस हैं जिनकी अभी रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस Jammu kashmir के स्टूडेंट्स के लिए चल रही है। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा, स्कीम्स के बारे में बताऊंगा कौन कौन सी स्कीम्स हैं और उसके साथ साथ उसकी रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस कब तक चलेगी, उसमें आपका स्कॉलरशिप कितना मिलेगा, सारा का सारा इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप और WhatsApp group दोनों ज्वाइन कर देना, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते और जान लेते हैं यहाँ पे एनएसपी स्कॉलरशिप के बारे में। तो देखिए, नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल यानी कि एनएसपी की तरफ से बहुत सारी ब्रांचेज हैं जिनमें स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज और डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिटीज़ के स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप दिया जाता है। इसी बीच कुछ ऐसी ब्रांचेज हैं जिनकी अभी यहाँ पे रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस चल रही है, क्योंकि आप सभी को पता है कि 2024 हमारा स्टार्ट हो चुका है। एडमिशन्स के साथ साथ Scholarships की प्रोसेस जो है वो नए सेशन की यहाँ पे स्टार्ट होने जा रही है और हो भी रही है काफ़ी स्कीम्स की। तो एक एक करके हम सभी स्कीम्स के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। सारी स्कीम्स को जानने के लिए हम एनएसपी की वेबसाइट पे आ चुके हैं, नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल की वेबसाइट पे आ चुके हैं। इसमें यहाँ पे हम पहले बात करेंगे, एक एक करके स्कीम्स के बारे में हम बात करेंगे और लास्ट पे हम देखेंगे कि Jammu kashmir के लिए कौन कौन सी स्कीम की रजिस्ट्रेशन यहाँ पे स्टेट जो स्कीम्स होती हैं उनमें किस किस स्कीम की रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चल रही है। इसमें अगर हम सबसे पहले देखें यहाँ पे डिसेबिलिटी वाले कैंडिडेट्स के लिए, तो डिसेबिलिटी वाले जो कैंडिडेट्स हैं, पीडब्ल्यूडी वाले के जो कैंडिडेट्स हैं, उनके लिए जो स्कॉलरशिप है वो सबसे पहले स्टार्ट हो चुका था और उसकी अभी भी रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस इन्होंने एक्सटेंड की है और लास्ट डेट यहाँ पे पंद्रह जनवरी तक रहने वाली है। तो जो जो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में कैंडिडेट हैं, चाहे वो टेंथ के बिलो किसी क्लास में पढ़ रहे हैं या टेंथ के अबो किसी भी क्लास में कोई भी degree, professional, non professional, general degree कर रहे हैं, वो कैंडिडेट इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल है। पंद्रह जनवरी उसकी लास्ट डेट रहने वाली है। पंद्रह जनवरी तक आप लोग यहाँ पे अपने स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं माइनॉरिटी अफेयर्स, यानी कि जिसमें हमारा मोमा स्कॉलरशिप, जिसमें माइनॉरिटी कम्युनिटीज के स्टूडेंट्स एलिजिबल होते हैं, जैसे मुस्लिम है, हिंदू है, सिख है, सॉरी हिंदूज नहीं, मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन, जैन वगैरह है। तो उस स्कॉलरशिप में यहाँ पे 2022 का स्कॉलरशिप पेंडिंग है, जैसे मैंने पहले ही बोला है आपको, यहाँ पे देख भी सकते हैं पंद्रह ग्यारह दो हज़ार बाईस में रजिस्ट्रेशन क्लोज हो चुकी थी, यानी कि 2022 की स्कॉलरशिप अभी तक उसकी माइनॉरिटी वाला जो है पेंडिंग है। अभी उसमें 2023 की भी रजिस्ट्रेशन नहीं हुई है और 2024 की भी नहीं होगी। इसमें रिसेंटली आपको अपना बायोमेट्रिक अपडेट करवाना था, आप लोगों ने करवा दिया होगा। अब यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मार्च तक शायद इसका आपका स्कॉलरशिप रिलीज हो जाएगा। जब स्कॉलरशिप दो हज़ार बाईस का रिलीज हो जाएगा, आफ्टर that दो हज़ार तेईस और चौबीस की यहाँ पे रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस स्टार्ट हो सकती है, प्री मैट्रिक के लिए भी और पोस्ट मैट्रिक के लिए भी। यहाँ पे उसके बाद अगर हम नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन की, तो डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन में वो सभी कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं जो कॉलेज या यूनिवर्सिटी के अंडर पढ़ रहे हैं, यानी कि वो ग्रेजुएशन लेवल का कोई भी डिग्री डिप्लोमा को कोर्स कर रहे हैं, वो यहाँ पे देख सकते हैं उनके स्कॉलरशिप की जो रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पे इकतीस जनवरी तक यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। इकतीस जनवरी आप लोगों की लास्ट डेट रहने वाली है। इसलिए जो जो कॉलेज या यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, मतलब ग्रेजुएशन कर रहे हैं, डिग्री कर रहे हैं, डिप्लोमा कर रहे हैं, वो इस स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको बीस तीस हज़ार तक स्कॉलरशिप आसानी से मिल सकता है। डिपेंड करता है, अगर आप प्रोफेशनल का कोर्स कर रहे हैं थर्टी थाउजेंड तक मिलेगा, नॉन प्रोफेशनल कोर्स कर रहे हैं तो बारह से पंद्रह हज़ार तक आपको पर ईयर स्कॉलरशिप मिलेगा। रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस इसकी चल रही है, इकतीस जनवरी इसकी यहाँ पे लास्ट डेट रहने वाली। सभी कॉलेज और यूनिवर्सिटी के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल होते हैं। तो ढाई तीन लाख तक, साढ़े तीन लाख तक इसकी अगर आपकी फैमिली की इनकम है तो आप इस हायर एजुकेशन वाले स्कॉलरशिप के लिए, हायर एजुकेशन जो डिपार्टमेंट है इसका जो स्कॉलरशिप है इसके लिए आप यहाँ पे इसमें आसानी से जा सकते हैं और इस स्कीम के लिए यहाँ पे एलिजिबल आप हैं। उसके बाद आरपीएफ के कैंडिडेट जो है उनका भी यहाँ पे चल रहा है, पंद्रह जनवरी उसकी भी लास्ट डेट रहने वाली है। बहरहाल यहाँ तक आपको समझ आ गया इन इंपॉर्टेंट स्कीम्स के बारे में। अब हम यहाँ पे स्टेट स्कीम्स में जाके Jammu kashmir का चेक करेंगे और Jammu kashmir का हम देखेंगे कि Jammu kashmir का कौन सा यहाँ पे चल रहा है। तो देखिए Jammu kashmir के पोर्टल पे यहाँ पे हम आ चुके हैं। Jammu kashmir में यहाँ पे अभी एक दो तीन और चार स्कीम्स यहाँ पे एक्टिव हैं जिनकी रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस चल रही है। इसमें एक एक करके हम सभी स्कीम्स के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम देख लेंगे post matric scholarship for ST student. देखिए एसटी कैटेगरी के जो स्टूडेंट्स हैं, मैंने आपको पहले बोल के रखा था कि जो कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उनको स्पेशल स्कॉलरशिप रहता है, उनके लिए सेपरेट स्कॉलरशिप रहता है, खासकर एससी एसटी के लिए। इसी में जो कैंडिडेट एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, अगर वो पोस्ट मैट्रिक यानी टेंथ के अबो किसी क्लास में पढ़ रहे हैं, इलेवंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन कर रहे हैं, पीजी वगैरह कर रहे हैं, तो उनके लिए यहाँ पे स्कॉलरशिप की रजिस्ट्रेशन चल स्टार्ट हो चुकी है कुछ दिन पहले और लास्ट डेट पंद्रह फरवरी यहाँ पे रहने वाली है। पंद्रह फरवरी तक आप लोग अपना फॉर्म यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। इसमें एसटी कैटेगरी का कैंडिडेट होना चाहिए, साढ़े तीन लाख तक की फैमिली इनकम होनी चाहिए और इसमें आपको तीस हज़ार तक स्कॉलरशिप यहाँ पे मिल सकता है। उसके बाद यहाँ पे हम देख लेंगे अगर pre matric scholarship for SC candidate, SC category के जो कैंडिडेट है अगर वो टेंथ के बिलो किसी स्टैंडर्ड में पढ़ रहे हैं तो उसमें यहाँ पे आपका स्कॉलरशिप जो है वो यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। इसमें यूजुअली नाइन्थ और टेंथ का इन्होंने मेंशन किया, नाइन्थ टेंथ में अगर कोई कैंडिडेट एससी कैटेगरी का पढ़ रहा है तो उसके लिए रजिस्ट्रेशन चल रही है और उनतीस उनतीस फरवरी उस रजिस्ट्रेशन की यहाँ पे लास्ट डेट रहने वाली है। तो जो जो कैंडिडेट इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो वो इसके लिए जरूर अप्लाई कर देना, उनतीस फरवरी आपकी लास्ट डेट रहने वाली है। उसके बाद post matric scholarship scheme for SC candidate, ठीक है, एससी कैटेगरी के जो कैंडिडेट है अगर वो टेंथ के अबो किसी भी स्टैंडर्ड किसी भी क्लास में पढ़ रहे हैं तो उनकी भी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुकी है, उनतीस फरवरी उसकी भी यहाँ पे आप लोगों को लास्ट डेट रहने वाली है। जो जो एलिजिबल कैंडिडेट इस कैटेगरी के होंगे वो इस स्कीम के लिए जरूर अप्लाई कर देना। और यहाँ पे आपकी जो डिफेक्टिव एप्लीकेशन की वेरिफिकेशन मार्च तक यहाँ पे चलेगी और डीएनओ एसएनओ की भी वेरिफिकेशन आपको मार्च तक चलेगी। उसके बाद अम्ब्रेला स्कीम जो है ये टेंथ और नाइन्थ के स्टूडेंट्स के लिए है जो क्लास एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, उनके लिए भी स्कॉलरशिप स्टार्ट हो चुका है। इसमें यहाँ पे आपकी लास्ट डेट रहने वाली है पंद्रह फरवरी, ठीक, पंद्रह फरवरी तक यहाँ पे आप इसमें जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। इन शॉर्ट वर्ड्स अगर मैं देखूँ Jammu kashmir के लिए जो स्कॉलरशिप है वो एससी और एसटी के कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। जो एससी और एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं और Jammu kashmir यूटी से बिलोंग करते हैं, किसी भी क्लास में पढ़ रहे हैं, उनका स्कॉलरशिप जो वो प्री मैट्रिक भी स्टार्ट हो चुका है और पोस्ट मैट्रिक भी स्टार्ट हो चुका है। फरवरी पंद्रह और फरवरी उनतीस आपकी लास्ट डेट यहाँ पे रहने वाली है। तो उनतीस आपको प्री मैट्रिक के लिए और पोस्ट मैट्रिक के लिए आपको जो है वो पंद्रह फरवरी यहाँ पे रहने वाली है। यानी कि अभी आपके पास लगभग एक डेढ़ महीने का टाइम है, तो जो जो कैंडिडेट इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो इस स्कीम के लिए जरूर अप्लाई कर देना। बाकी यहाँ पे यूटी लद्दाख का भी अगर हम देखें तो यूटी लद्दाख का भी यहाँ पे एस सी एस टी का यहाँ पे ही एसटी का यहाँ पे चल रहा है। बाकी जो जनरल कैंडिडेट्स हैं जो माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ में आते हैं उनका स्कॉलरशिप मेरे ख्याल से फरवरी या मार्च में यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। जब स्टार्ट हो जाएगा हम आपको बता देंगे। फिलहाल एस सी एस टी के लिए और उसके साथ साथ पीडब्ल्यूडी वाले कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे स्कॉलरशिप चल रहा है और जो कैंडिडेट कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं उनके लिए भी हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट वाला स्कॉलरशिप यहाँ पे चल रहा है। तो इस वीडियो में मैंने आपको सारी तीन चार पाँच स्कीम्स के बारे में बता दिया। बाकी जब और कोई स्कीम जिसकी रजिस्ट्रेशन की लिंक एक्टिव हो जाएगी वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। फिलहाल मैं वीडियो को यहाँ पे खत्म कर रहा हूँ। कोई भी डाउट कोई भी कंफ्यूजन होगा मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी ऐसे ही स्कॉलरशिप और जॉब रिलेटेड अपडेट्स हो या एडमिशंस और काउंसलिंग के रिलेटेड अपडेट्स हो, उन सभी अपडेट्स के लिए आप हमारी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना और उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप या WhatsApp group दोनों जगहों पे हमारे साथ जुड़े रहना, वहां पे आपको अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। फिलहाल मैं वीडियो को यहीं पे खत्म कर लूंगा। कोई अदर स्कॉलरशिप स्कीम होगी उसके बारे में मैं आने वाली वीडियोज में आपको समझा।